अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, अपनी नई वीडियो में, अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अभी इस वक्त मैं मरीना ग्रांदे आया हुआ था अपनी कुछ वीडियो बनाने के लिए। यहाँ पार्क है बड़ा खूबसूरत सा। तो मुझे दो मेरे शहजादे भाई मिले हैं जो कि सरदार हैं, बिलोंग करते हैं इंडिया से। मेरे दोस्तों, अभी जब मेरी इस भाई से बात हुई तो उन्होंने मुझे बताया कि अभी ये रिसेंटली एक महीना हुआ है इंडिया से आए हैं और आते ही इनको एडमिशन मिल गया यहाँ पर सितंबर में मरीना ग्रंदी में ही और दसवीं क्लास में। तो मुझे पूछना इनसे ये था और आप लोगों को आप तक ये बात पहुंचानी थी कि दसवीं क्लास के लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, क्योंकि ये पाँचवीं, छठी, सातवीं क्लास तक के तो सारे मेरे पास बच्चे अवेलेबल थे, मेरे इस चैनल पे हर चीज़ मौजूद थी। इस हवाले से इनको यहाँ पे टेंथ क्लास में एडमिशन मिल गया है। उस हवाले से जो आ, अगर आप लोग यहाँ पर आ रहे हैं और आपके बच्चे दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ते हैं इंडिया पाकिस्तान से, तो क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, कौन से सब्जेक्ट सब्जेक्ट होते हैं, किस तरीके से एडमिशन होता है। आए वीडियो शुरू करते हैं। भाई कैसे हैं प्यारे भाई?
हाँ बढ़िया मैं आप बताओ भाई।
आ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे ये बताएं, लवली भारत का वेदर बहुत शानदार है और बहुत बढ़िया वहाँ पे लोग हैं। पुर्तगाल आपको कैसा लग रहा है?
पुर्तगाल भी बढ़िया है पर पंजाब ज़्यादा बढ़िया है।
अच्छा अच्छा, अपने दोस्तों को याद कर रहे हैं वहाँ पे आ, इंडिया में
हाँ दोस्त दोस्त को तो बहुत याद करते हैं।
याद कर रहे हैं?
हाँ।
तो ऐसा भी हुआ एक महीने में कि दिल नहीं लग रहा वापस जाना है?
पहले पहले लगता था पर अब ठीक है।
ज़बरदस्त है।
अब यहाँ पर ये दोस्त मिल चुके हैं ना इसलिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो आप दोनों की दोस्ती यहीं हुई है?
हाँ। हाँ ये
जी हाँ।
ज़बरदस्त है। मुझे ये बताएं, क्योंकि आप बड़े समझदार और बड़े, मुझे जब मैंने आपका फेस रीड कर रहा हूँ, आप बड़े समझदार बच्चे मुझे लग रहे हैं। मुझे ये बताएं, आते ही आपको क्या मुश्किलात पेश हुई? मतलब आप आ, आप आए वहाँ से डायरेक्ट लिस्बन आए या आप डायरेक्ट मरीना ग्रांदे उतरे?
लैंग्वेज नहीं लिस्बन।
पहले लिस्बन उतरे, तो वहाँ पे जो मेन परेशानी थी वो आपको क्या नज़र आई?
नहीं परेशानी तो कोई नहीं हुई क्योंकि फादर यहीं थे ना उनको यहाँ चार साल हो गए थे इसलिए।
ठीक है, वाह वाह वाह, ठीक है
इसलिए इसलिए कोई इतनी दिक्कत नहीं हुई।
ठीक है। तो अभी आपके फादर मरीना ग्रांदे में हैं या ये लिस्बन में?
नहीं नहीं मरीना ग्रांदे।
मरीना ग्रांदे में ही है।
हाँ।
तो ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है मेरे दोस्तों। मैं आप लोगों से हमेशा बोलता हूँ कि अगर आप लोग अकेले आते हैं और उसके बाद आप, आपकी फैमिली यहाँ पर आती है तो कितनी आसानी हो जाएगी कि बच्चों को कोई किसी किस्म की कोई मुश्किल नहीं हुई यहाँ आने में। सीधा ये लोग इंडिया से यहाँ आए, अब्बा जी ने हर चीज़ तैयार करके रखी हुई थी, घर, खाना पीना, रहना, हर चीज़ इनके लिए रेडी था। ये आए और रहना शुरू हो गए, माशाल्लाह एडमिशन भी हो गए। वालिद साहब आपके चार साल से हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएँ, आप एडमिशन अभी रिसेंट आपका हुआ टेंथ क्लास में, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए थे?
एक लीविंग सर्टिफिकेट लगा पंजाब से और उस पर थोड़ी बहुत मोहर चाहिए थी जैसे एम्बेसी मोहर लगती है वो चाहिए थी बस और यहाँ एक पासपोर्ट लगा और एक फाइनेंस लगा यहाँ के बस।
ठीक है जी जी ठीक है। अच्छा आपके वालिद साहब के पास, आपके जो फादर हैं उनके पास पासपोर्ट है यहाँ का या अभी आने वाला है?
नहीं अभी अभी रेजिडेंसी है।
अभी रेजिडेंसी है। अच्छा आपने मुझसे ये भी जिक्र किया कि आपको इन्होंने स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट ओरिजिनल भी नहीं था और आपको एडमिशन दे दिया।
हाँ एडमिशन दे दिया वो एक महीने बाद जब जब हम मंगवाएंगे ना पंजाब से तब दिखा देंगे।
अच्छा उन्होंने ये बात बोला है कि फ़िलहाल इनरोल कर लेते हैं।
अभी हाँ एडमिशन हो गया है तो वो बोल रहे थे कि आपका एडमिशन कर देते हैं तो जब ओरिजिनल होगा तो दिखा देना।
ठीक है। अच्छा ये बड़ी अच्छी बात आपने बताई। दूसरा मुझे ये बताएं कि ज़ाहिर है अभी अभी स्कूल अभी एक महीना ही आपको यहाँ पे हुआ है आए हुए। कुछ आपको पता लगा कि क्या क्या सब्जेक्ट्स हैं यहाँ के?
हाँ ये तो अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं कोर्स होते हैं यहाँ पर जैसे डिज़ाइनिंग हो गया मल्टीमीडिया वगैरह हो गया और वो, वो बहुत सारे कोर्स है कुकिंग हो गया वो अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट कर सकते हैं। सब्जेक्ट टेंथ में नहीं होते तो वो अपनी मर्ज़ी है कोर्स होता है।
ठीक है। अच्छा मज़ीद यहाँ रहने का इरादा है क्योंकि अब्बा तो आपके आपको ले आए हैं यहाँ पे या वापस जाएंगे आप?
नहीं Portugal ਵਧੀਆ है।
बढ़िया।
हाँ Portugal रह गए।
सबसे अच्छी चीज़ बताओ Portugal की जो कि आपको इंडिया से यहाँ बढ़िया लगी। देखो इंडिया पाकिस्तान हमारा बेस्ट है बट यहाँ पर ज़ाहिर है हम लोग अच्छी आबो हवा अच्छे माहौल के लिए निकलते हैं।
हाँ पा, पाकिस्तान इंडिया।
आ, तो क्या आपको यहाँ Portugal की सबसे अच्छी चीज़ लगी?
हम्म, लिस्बन शहर।
लिस्बन शहर में क्या अच्छा लगा?
लिस्बन हाँ।
मतलब जैसे हवा यहाँ की अच्छी है, मौसम अच्छा है, लोग अच्छे हैं।
लिस्बन तो सारा ही अच्छा है।
ठीक है।
वो नहीं अभी सारा नहीं घूमा थोड़ा घूमा है।
लिस्बन पूरा घूमा आपने? अच्छा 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 ज़बरदस्त है।
हाँ। अभी तो ज़्यादा वक्त नहीं हुआ इधर आए तो मरीना ग्रांदे भी सबसे बेस्ट है क्योंकि यहाँ पर हमारे अपने लोग बहुत है।
अच्छा ठीक है।
हाँ सभी जो पंजाबी है ना वो सभी यहीं पर ही है।
ज़बरदस्त है।
ज़्यादा पंजाबी यहीं पर ही है मरीना ग्रांदे में।
अच्छा अच्छा।
अभी आप यहाँ पर हुए हैं ना थोड़ा टाइम हुआ है पाँच बजे है।
जी जी।
अगर आप यहाँ पर छः बजे तक रुकेंगे ना सारा पंजाबी होगा यहाँ पर।
क्या बात है।
आपको यहाँ के लोग थोड़े ही दिखेंगे बस पंजाबी दिखेंगे सारे।
ज़बरदस्त है। मेरे प्यारे भाई मुझे ये चीज़ और बताएं कि आपके अब्बा वालिद साहब क्या करते हैं?
वो यहाँ पर फैक्ट्री में है बस।
अच्छा फैक्ट्री में जॉब कर रहे हैं।
हम्म, हाँ सब बढ़िया चल रहा है।
सब बढ़िया चल रहा है? ठीक है आपके फादर से अब जब मैं ये वीडियो तैयार कर लूँगा आपने मेरा चैनल भी सब्सक्राइब किया है ये प्लीज़ उनको आ, मेरी अपनी वीडियो दिखाइएगा और उनको ये भी बोलिएगा कि फैक्ट्री में अगर जो जो काम मिलता है लोगों को अगर वैकेंसी हमारी इंडियन पाकिस्तानियों को अगर ज़रूरत हो तो प्लीज़ उसमें मदद भी करें।
हाँ कर लिया। हाँ हाँ ज़रूर दिखा हाँ ज़रूर ज़रूर।
ठीक है अब आप आइए इधर मेरे प्यारे भाई मुझे ये बताइए क्या नाम है आपका?
अभी।
आबी। मुझे ये बताएं आपको कितना अरसा हुआ है यहाँ?
हमको आठ महीने।
आठ महीने हो गए हैं। आठ महीने का एक्सपीरियंस बताएं कैसा रहा जब आप इंडिया से निकले? इंडिया से कहाँ से?
मैं पंजाब से।
पंजाब से हैं। पंजाब से आप निकले लिस्बन पहले उतरे?
नहीं हम पहले स्पेन गए थे फिर स्पेन से हम बस लेके आए थे यहाँ पर।
ठीक है। यहाँ पर आए। तो आपके भी अब्बू पहले से यहाँ मौजूद थे या?
नहीं हम सारे साथ आए।
तो यार थोड़ी मुश्किल हुई होगी। शुरू की मुश्किलात ज़रा बताएं ताकि आपके जो नए जितने इंडिया से लोग आ रहे हैं पाकिस्तान से उनको पता लगे।
मैं बस कहना चाहता हूँ कि प्रिपेयर होना चाहिए पहले लैंग्वेज के बारे बस और।
ठीक है। ठीक है। अच्छा और रिहाइश के बारे में क्या लोगों को मुश्किलात आ रही हैं लिस्बन में? जैसे आप लिस्बन में उतरे होंगे पहले, वहाँ घर नहीं मिल रहा है आपको भी पता है, और मिल रहा है तो कितने महंगे महंगे घर हैं वहाँ।
घर घर तो यहाँ पर भी नहीं मिल रहा।
यहाँ पर भी मरीना में भी मुश्किल हो गया है।
अभी भी अभी भी मुश्किल है। घर यहाँ पर भी बहुत मुश्किल ही है।
ठीक है।
यहाँ पर भी जो पुराने हैं उनको उनके पास है घर नए के पास तो एक आध कमरा होता है बस।
सही है सही है।
हाँ।
अच्छा मुझे ये बताएं कि आ, इस आठ महीने में जो सबसे मुश्किल टाइम आपने कोई देखा हो क्योंकि आप बड़े मासूम से बच्चे हैं क्या आपको मुश्किल वक्त लगा?
मुश्किल जब स्कूल में वैसे स्कूल में क्योंकि वहाँ पर टीचर को इतनी इंग्लिश आती नहीं है इसलिए फिर औ औखा है थोड़ा।
ठीक है ठीक है। थोड़ा सा मुश्किल लगा आपको।
जी।
और इसके अलावा टीचर अंग्रेज़ी बोल रही हैं आपसे? क्या कैसे हो रहा है? आप कौन सी क्लास में हैं अभी?
मैं आठ में।
एट एट क्लास में।
यस।
तो एट क्लास के हिसाब से तो आप एलिजिबल हो जाते हैं आपके पेरेंट्स फ़ौरन कार्ड ले सकते हैं आपके ऊपर है ना?
जी हाँ।
तो अपॉइंटमेंट वगैरह ले लिया मिल गया?
जी हाँ।
अच्छा तो आप कब है बायोमेट्रिक आपकी?
बायोमेट्रिक का अभी पता नहीं है वैसे।
ठीक है अब्बा को पता होगा आपके।
मैं जी।
लेकिन कानून यहाँ का ये कहता है कि अगर सातवीं क्लास में कोई बच्चा पढ़ रहा है तो वो फिर बायोमेट्रिक दे के रेजिडेंस कार्ड ले सकता है फ़ौरन उसको वो दो साल फाइल लॉक वाली लाइन में नहीं लगना है। ऐसा ही है ना? तो आपके वालिद साहब क्या करते हैं?
मेरे पापा कारपेंटर है।
ज़बरदस्त बहुत शानदार काम। मेरे दोस्तों जो भी आ रहा है वो स्किल सीख कर आए और बाद में यहाँ पर आके ये बातें ना करे कि हमें काम नहीं मिल रहा, इस मुल्क में ये मुल्क बेकार है। ये देखें बच्चे सर्वाइव कर रहे हैं, ये देखें इनके वालिद साहब यहाँ चार साल से मौजूद हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अपनी बलबूते पे इन्होंने इंडिया से अपनी पूरी फैमिली को बुलाया है। तो खुदा के लिए हम लोगों को और मत मजबूर करें। आप लोग मुझसे सवालात करते हैं कि पुर्तगाल के हवाला हवाले से चीज़ें बताएं और मैं बहुत बुराइयां करता हूं पुर्तगाल की, तो प्लीज़ अब बस करें, मुझे ना इतना मजबूर करें। इस ज़मीन ने मुझे बहुत कुछ दिया, इस कंट्री ने बहुत कुछ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खा रहा हूँ, अच्छा घूम रहा हूँ, अच्छे लोगों में हूँ, अच्छे वेदर में हूँ। अगर आपके पास स्किल है, जैसे इनके फादर के पास स्किल थी और ये बहुत अच्छा सर्वाइव कर रहे हैं यहाँ पे, ऐसा ही है भाई?
जी हाँ।
ठीक है, स्कूल के बारे में थोड़ा सा बताएं, टाइमिंग क्या है स्कूल की?
स्कूल सुबह सुबह रेडी होना चाहिए आठ आठ बजे यस।
आठ बजे। और आठ बजे से कब आपकी छुट्टी होती है?
छुट्टी होती है वैसे टाइम टेबल के
ठीक है, कुछ पाँच बजे भी छुट्टियाँ हो रही हैं, कुछ बच्चों की कुछ दो बजे भी हो रही हैं, जैसे मैं अपने बच्चों को लेकर आता हूँ। दूसरा, यहाँ की सरकार कुछ आपको पैसे दे रही है स्कूल पे अभी रेजिडेंस कार्ड से पहले? हाँ ठीक है, क्योंकि अभी आपके पास रेजिडेंस कार्ड नहीं है।
नहीं।
जब आपके पास रेजिडेंस कार्ड आ जाएगा तो आपके स्कूल के पैसे यहाँ पे शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह। आपका भी जब आएगा तो आपको तो इस बात का इल्म होगा आपके पापा को कि स्कूल
हाँ ये पता था मुझे।
कितने पैसों का पता है आपको।
करीब थर्टी यूरो।
तो बहरीन के पढ़ाई के बारे में बताएं।
बहरीन वहाँ पर ज़्यादा स्ट्रिक्ट लेते हैं वैसे। वहाँ पर मज़ा आता है लेकिन स्टडीज़ जैसे स्ट्रिक्ट है और हार्ड है थोड़ी।
ठीक है, अच्छा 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 अच्छा, सही है।
जी।
तो बहरीन में आपके पापा क्या कर रहे थे?
बहरीन में गल्फ़ गल्फ़ में काम करते थे।
गल्फ में। अच्छा, कोई स्किल का काम कर रहे थे, कारपेंटरी का?
कारपेंटर था जैसे बियर्स की मशीन होती है वो से ठीक करते थे ऐसे चीज़ें।
अच्छा ठीक है। तो पुर्तगीज़ बोलना आई आठ महीने में आपको या नहीं?
एटलीस्ट ट्वेंटी थर्टी परसेंट आ गई है मुझे लगता है।
अच्छा, दोस्त बने स्कूल में?
जी बहुत सारे हैं।
ठीक है, मिस करते हो स्कूल को वहाँ या नहीं?
हम्म, थोड़ा सा क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा फ्रीडम था।
अच्छा यहाँ फ्रीडम नहीं है?
नहीं है लेकिन वहाँ पर जैसे यहाँ पर स्कूल जब रिसेस होती है वहाँ पर हमको सिर्फ पंद्रह मिनट मिलते हैं है ना?
हाँ। हाँ। ठीक है।
वहाँ पर बीस तीस मिनट मिलते हैं।
ओके बट ये भी तो अब अब ज़रा अब्बा से पूछो कि इतनी ज़्यादा ज़्यादा वहाँ फ़ीसें दे रहे थे और यहाँ आप आ, फ़ीसें नहीं देनी पड़ रही। ये भी तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस है क्योंकि मैं दुबई से और बहरीन से कई लोगों को ऐसे जानता हूँ जो बहुत हाई हाई फ़ीसें बच्चों की वहाँ पे कर रहे हैं। मेरे दोस्तों मुझे एक बच्चा और प्यारा सा यहाँ मरीना ग्रैंडे में मिला है जो कि खेल रहा था। इससे ये पूछते हैं कि आप कौन सी क्लास में भाई बताइए।
फिफ्थ।
फिफ्थ में। और कहाँ से बिलोंग करते हैं? कहाँ से आए हैं? कितना टाइम हो गया पुर्तगाल में?
पंजाब से
पंजाब से हो। टाइम?
चार पाँच साल।
चार पाँच साल से आप यहाँ हैं? आप पुर्तगाल में चार पाँच साल से हैं। This very nice okay
Different different language सीखनी पड़ती है।
ठीक है। अच्छा यहाँ कौन कौन सी ज़बानें सिखा रहे हैं आपको पुर्तगाल में?
इंग्लिश इंग्लिश तो वैसे नॉर्मल है। और हम डच भी सीख सकते हैं फ्रेंच वो बस।
हम्म। फ्रेंच डच और सब्जेक्ट कौन कौन से हैं आपके?
मैथ साइंस और इंग्लिश और पुर्तगीज़ बस।
ओके। चले मेरे दोस्तों ठीक है अपना ख्याल रखें। इन सब बच्चों को गुड लक गुड विशेस। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।